ayodhya में सोलह जनवरी से बाईस जनवरी को राम मंदिर की पुनर्प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। भाजपा, आर एस एस, विश्व हिंदू परिषद सहित कई संगठन संस्थाएं रामलला के दर्शनों के लिए लोगों को न्योता दे रहे हैं। सुबह प्रभात फेरी के साथ घर घर पीले चावल बांटकर लोगों को आमंत्रित किया जा रहा है। जो सपना राम भक्तों ने देखा था वो बाईस जनवरी को पूरा होने वाला है। ayodhya की पावन भूमि पर दिव्य और भव्य राम मंदिर तैयार होने वाला है। जैसे पावन और अतिरमणीय मंदिर की कल्पना राम भक्तों ने की थी, उससे भी सुंदर मंदिर। बाईस जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। जब से तारीख का ऐलान हुआ है तब से ही पूरे देश में उत्सव का माहौल है।
आज हम जानेंगे कि ayodhya में स्थित भगवान श्री राम की मंदिर की विशेषता के बारे में, जिसे सुनकर आप सभी लोग चकित रह जाएंगे। आइए जानते हैं राम मंदिर की विशेषता के बारे में। सत्तर एकड़ में राम मंदिर और चारों ओर आयताकार परकोटा, बत्तीस सीढ़ियां चढ़कर होंगे रामलला के दर्शन। बाईस जनवरी को ayodhya में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होनी है। उससे पहले मंदिर में तैयारियां जोरों पर है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के महासचिव चंपत राय ने श्री राम जन्मभूमि मंदिर के मानचित्र का वर्णन किया। उन्होंने वीडियो के माध्यम से पूरे मंदिर का नक्शा पेश किया। चंपत राय ने बताया, मंदिर का निर्माण सत्तर एकड़ भूमि के उत्तरी भाग पर किया जा रहा है। बाईस जनवरी को ayodhya में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होनी है। उससे पहले मंदिर में तैयारियां जोरों पर है। बुधवार को श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के महासचिव चंपत राय ने श्री राम जन्मभूमि मंदिर के मानचित्र का वर्णन किया। उन्होंने वीडियो के माध्यम से पूरे मंदिर का नक्शा पेश किया। चंपत राय ने बताया, मंदिर का निर्माण सत्तर एकड़ भूमि के उत्तरी भाग पर किया जा रहा है। यहाँ तीन मंजिला मंदिर बनाया जा रहा है। मंदिर के भूतल का काम पूरा हो चुका है। पहली मंजिल निर्माणाधीन है। मंदिर की विशिष्टताएं। राम मंदिर भव्यता के साथ भारतीय परंपरा एवं तकनीक का भी पर्याय है। यह जानकारी राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने दी। वह राम जन्मभूमि परिसर के ही निकट स्थित राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र भवन में संवाददाताओं से वार्ता करते हुए राम मंदिर की विशिष्टताएं गिना रहे थे। उन्होंने बताया कि मंदिर निर्माण में लोहे का प्रयोग नहीं किया गया है और नींव के ऊपर कंक्रीट का भी प्रयोग नहीं किया गया गया है। निर्माण की तकनीक की विशिष्टता नींव से ही निहित है। मंदिर की नींव चार सौ फीट लंबे एवं तीन सौ फीट चौड़े विशाल भूक्षेत्र पर मोटी रोलर कॉम्पैक्टेड कंक्रीट की चौदह मीटर मोटी कृत्रिम चट्टान ढालकर की गई है। मंदिर की प्लिंथ तीन सौ अस्सी फीट लंबी एवं दो सौ पचास फीट चौड़ी है तथा मंदिर के मुख्य शिखर की ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट है।
मंदिर में कीर्तन मंडप के रूप में होंगे पांच मंडप। तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव ने मंदिर निर्माण से जुड़ी अन्य मौलिक जानकारी भी साझा की। मंदिर में नृत्य, रंग, सभा, प्रार्थना एवं कीर्तन मंडप के रूप में पांच मंडप होंगे। मंदिर की प्लिंथ तक पहुंचने के लिए बत्तीस सीढ़ियां चढ़नी होंगी। मंदिर के चारों ओर आयताकार परकोटा है, जिसकी लंबाई सात सौ बत्तीस मीटर तथा चौड़ाई चौदह फीट है। परकोटा के चारों कोनों पर भगवान सूर्य, मां भगवती, गणपति एवं भगवान शिव के सहित परकोटा में ही वाल्मीकि, वशिष्ठ, विश्वामित्र, अगस्त्य, निषादराज, माता शबरी एवं देवी अहिल्या का भी मंदिर निर्मित होना है। तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव ने राम जन्मभूमि मुक्ति संघर्ष के संक्षिप्त इतिहास का भी विवेचन किया। बताया कि भव्य राम मंदिर चार सौ बानवे वर्ष के सुदीर्घ संघर्ष और सैंतीस वर्ष के सतत जागरण से संभावित हुआ है। उन्होंने राम जन्मभूमि मुक्ति के लिए ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे का भी स्मरण कराया। बताया कि उच्च न्यायालय के आदेश पर दो हज़ार तीन में इस सर्वे से तय हुआ कि पंद्रह सौ अट्ठाईस से पूर्व सतह के नीचे हिंदू भवन था। इसी सर्वे के बाद ए एस I ने उत्खनन कराया और इस निष्कर्ष पर पहुंचा गया कि विवादित भूमि की सतह के नीचे उत्तर भारतीय शैली का मंदिर था।